राहूल गांदी से एडी की पूस्ताज की विरोध में कॉंग्रेस नेताओं ने जैपूर के सिविल लाइन्स बाटक पर प्रदर्शन किया। कॉंग्रेस प्रदेश अद्यक्स गोविन सिंग डोटासरा साइथ कईनेता बेरिकेट्स पर चड़ गए इससे पहले हुई सबा में कॉंग्रेस नेताओं न केंदर सरकार को निशाने पर लिया। इमानदारी का पड़ाएंगे कि किस मुह से हमारी इमानदारी पर सवाल उठाएंगे ये एडी से चोटी तक चोटते लोग हैं एडी से चोटी का मतलब है कि इन्हें आलपिन की नौक भी इमानदारी की जगए नहीं गुश सकती। अब बताओ बरश्टाचार की सीमाएं पार करने वाले ये लोग हमको सवाल पूछते हैं बरश्टाचार के मामले में। राहुन खांदी को सवाल पूछते हैं कि तुम्हारे पास पैसा कहा आया अरे मोदी जी तुम बताओ तुम्हारे हिंदुस्तान में 600 कारेले कहां से बढ़े तुम्हारे तो आगे पीछे भी नहीं है तो तुम्हारे पास कहां से पैसा आया तुम तो बच्पन में निकल आहने थे , भाँं भाँं धानी धानी शंग परचार के परचारक के रूप में ने जमीन है ने जाइद आद हैं ! moyens क poiिरॉय आता है ! ने कोई भाइड आता है ! तो आपके पास पैसा कहा से आया कि पूरे हिंदुस्तार्न में BJP पे कारियले बन रहे ? आज मैं सिक्कर से आता हूं सिक्कर में फाइस्टार होटल की तरह इनका कारियाले है आज हिंदुस्तान की दिल्ली राजदानी हमारी उसके अंदर हजार फंद्रासो दो हजार करोड रुपे का इनका कारियाले बन रहा है इनके लोग RSS के लोल 20-25-25-30-30 करोड रुपे की रिश्वत लेते केमरे में केद हो रहे हैं ये हमको इमानदारी का पार्ट पढ़ाएंगे हमारी इंसानियत के उपर हमारी खुदगर्जी के उपर हमारी इमानदारी के उपर सवाल उठाने का इनको कोई आक नहीं है ये तो ठेट एडी से लेके चोटी तक चोड़ते लोग हैं इनसे हम डरने वाले नहीं हैं एडी से चोटी समझो ना एडी से चोटी का मतलब है कि आलपिन की नोग भी इमानदारी की जगए नहीं गुजज़कती है इनके कि वो इस देश में कुछ भी करेंगे इस देश की एकनोमी को दोस्त कर देंगे इस देश की जीडीपी को बर्बाद कर देंगे इस देश के सारे एरपोर्ट और पोर्ट अदानी को दे देंगे इस देश का सारा दनमबानी को दे देंगे तो अगर एक वेक्त इस सब चीज़ के बीच में खड़ा हुआ है जो निदर है जो डरता नहीं है जो हमेशा हर मुद्दे के खिलाब बोला है और अब लोगों को ये पैचान में आने लग गया कि जब राहुल गांदी बोलता है तो छे महीने बाद में सबको पता लगता है कि राहुल गांदी जी ने सही बोला था हुआस देश की सामने वो परिस्तियां बनती जा रही है सबसे ज़्यादा हिंदुस्तान में कॉंग्रेस की सरकारे रही है लेकिन कॉंग्रेस के लोगों ने बहरु सिंग्जी को गिरफ्तार नहीं किया क्योंकि बहरु सिंग्जी राजस्तान के बेटे थे असोग जैलोट भी राजस्तान का बेटा है राजस्तान की जंता ब्यास पाइद बीजेपी से वसूल करेगी उसकी गिरफ्तारी का और जिन लोगों ने आप क्या समझते हो ये गिरफ्टारी असोग जैलोत की नहीं हुई है ये राजस्तान की गिरफ्टारी हुई है ये राजपुताना की धर्ती है ये माना प्रताप और पन्ना धाई की धर्ती है ये माराया सूरजमल की धर्ती है आन बान और शान की धर्ती है यहां का एक एक को हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर एंड सस्क्राइब जरूर करें और बेल आइकल को दवाना ना भूलें ताकि आपको आपके इलाके और प्रदेश की खबरे सबसे पहले मिलें